नमस्कार किसान भाइयों, Sarkari news today YouTube channel में आपका स्वागत है। नरमा कपास के ताज़ा भाव सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे नरमा कपास के भाव में आने वाले दिनों में कितनी तेज़ी आ सकती है, बाजार जानकारों की इस पर क्या राय है और इसके साथ ही नरमा कपास का जो निर्यात है वो कितनी संख्या में किया जाएगा और कब तक निर्यात जो है पूरी तरीके से शुरू हो जाएगा। सबसे पहले बात करें किसान भाइयों अगर भाव की, तो पिछले कुछ दिनों से नरमा कपास के भाव में सुधार आया है। नरमा का भाव आठ हज़ार रुपये से नौ हज़ार रुपये प्रति क्विंटल में, जबकि कपास का भाव पैंसठ सौ रुपये से तिहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल के बीच में मंडियों में अभी चल रहा है। वहीं किसान भाइयों अगर बात करें तो मार्केट में लगातार जो है कॉटन की डिमांड बनी हुई है और बात करें तो अमेरिका सहित कई देशों के अंदर जो है निर्यात को लेकर जो है लगातार डिमांड की जा रही है, क्योंकि वहाँ पे भी फसलें काफ़ी ख़राब हो गई हैं। लेकिन अभी देश के अंदर ओमिक्रॉन का जो खतरा है वो मंडरा रहा है, जिसको देखते हुए निर्यात पूरी तरीके से शुरू नहीं हो पा रहा है, क्योंकि कई देशों के साथ जो है पूरी तरीके से निर्यात आयात वगैरह वो बंद कर दिए गए हैं और फ्लाइट्स भी बंद कर दी गई है। ऐसे में कोरोना अगर कंट्रोल में आता है तो निर्यात पूरी तरीके से शुरू किया जाएगा और भाव में अच्छी तेज़ी आ सकती है। क्योंकि अभी अगर मार्केट की बात करें तो सभी चीज़ों के दो दाम हैं, सभी चीज़ों के जो मार्केट है वो डाउन पड़े हुए हैं, लेकिन नरमा कपास की डिमांड लगातार बाजार में बनी हुई है, तो ऐसे में भाव में तेज़ी आने के आसार पूरे हैं। लेकिन अगर कोरोना कंट्रोल में आता है तो अच्छे भाव आ सकते हैं, नहीं अगर बात करें तो आठ से साढ़े आठ हज़ार के बीच में भाव चलते रहेंगे।